Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
Friends ये हमारे पास सैमसंग का F02s। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ गए हैं इस फोन की टिप्स एंड ट्रिक्स और बेस्ट हिडन फीचर, जिनको जानने के बाद आप अपने फ़ोन को और भी स्मार्ट तरीके से यूज़ कर पाएंगे और अच्छे से इसका यूज़ कर पाएंगे अपने फ़ोन का। तो जरूर से वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में बहुत अच्छे अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने की कोशिश करी है, जिनका यूज़ करके आप अपने फ़ोन को बहुत अच्छे से यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे बात करते हैं पहले स्क्रीन की। यहाँ पे स्क्रीन किस तरीके से आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है फ्रेंड्स, आपको टू फिंगर से पिंच इन करना है इस तरीके से। तो आपके होम स्क्रीन में कुछ इस तरीके के ऑप्शन यहाँ नीचे शो हो जाते हैं। इनका पहला यहाँ से कि आप देख सकते हैं डायरेक्ट वॉलपेपर यहाँ पे चेंज कर पाएंगे। थीम आपको चेंज करना है तो थीम यहाँ पे सिंपल थीम पे क्लिक करके आप यहाँ पे थीम डाउनलोड कर सकते हैं और यहीं से आप थीम लगा सकते हैं। इस तरीके से आप यहाँ पे थीम लगा सकते हैं। इसी के साथ आपको बराबर में देखने को मिलता है विजेट्स। इस पर क्लिक करके आप अपने होम स्क्रीन पर और बहुत सारी विजेट्स लगा सकते हैं। किसी एप्लीकेशन के आपके विजेट्स ऐड करनी है आपको तो यहाँ क्लिक करके आप यहाँ पे विजेट्स ऐड कर सकते हैं। अब चलिए फ्रेंड्स, इस फोन की जो सेटिंग है हमारी होम स्क्रीन की, उसके अंदर चलते हैं। तो यहाँ पे होम स्क्रीन सेटिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करके अगर फ्रेंड्स आप यूज़ करना चाहते हैं इस फोन में एपड्रॉइड, तो वो कैसे करना है, आपको सिंपल यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद ये वाला फीचर यहाँ पे आने के बाद इसको अप्लाई कर देना है। अब आप देखेंगे आपके होम स्क्रीन पे आपको केवल होम स्क्रीन यहाँ पे नजर आएगी, आपको और कहीं एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलेंगे। अभी तक आप इस तरीके से अपने ऐप्स को ओपन कर लेते थे, अब यहाँ पे वो ऐप आपके ओपन नहीं होंगे। यहाँ पे आपने एपड्रॉइड लगा रखा है, तो अब इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। फटाफट से वहीं चलते हैं। अगर आपको सिंपल उसी तरीके से यूज़ करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स आपको पहले देखने को मिलता था यहाँ पे होम स्क्रीन पर एक ऐप्स ओपन करने का फीचर, जो कि सैमसंग में बहुत पुराना हो चुका है। उसको लगाने के लिए सिंपल आपको सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऐप बटन, इस पर आपको इस तरीके से इनेबल कर देना होगा। आप देखेंगे यहाँ पे वो ऐप्स का आइकन आ जाता है। इस तरीके से अब आप यहाँ पे ऐप्स ओपन करा सकते हैं। सिंपल इस तरीके से अभी आप इनको ओपन करा सकते हैं। फिर से सेटिंग में चलना होगा और यहाँ आने के बाद आपको नीचे हल्का सा स्क्रॉल करना होगा। यहाँ पे देखेंगे आपको एक फीचर देखने को मिल जाता है जो कि है rotate to landscape mode. इसको ओपन करने के बाद अब आप फ़ोन को अपने कहीं भी रोटेट कर सकते हैं फुल स्क्रीन में। जैसे कि देखेंगे इस तरीके से आप अपने फ़ोन का यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा फीचर है, आप इसका यूज़ ज़रूर से कीजिए क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है सैमसंग। अगर आप यूज़ करते हैं इस तरीके से अपने फ़ोन को तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर फील होता है। अब इसके बाद हमें देखने को मिलता है नीचे हाइड ऐप। अगर फ्रेंड्स आपको कोई भी एप्लीकेशन हाइड करना है तो यहाँ पे आने के बाद उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लीजिए जो आपको हाइड करना है। इस तरीके से आपको एप्लीकेशन सेलेक्ट करनी है, जिस एप्लीकेशन को आपको हाइड करना है इस तरीके से सेलेक्ट करना है सिंपल, और यहाँ पे डन कर देना है। अब हमारा ये एप्लीकेशन इस तरीके से हाइड हो जाते हैं। इनको एक्सेस भी कैसे करेंगे वो भी समझ लेते हैं। तो फटाफट से ऐप्स को ओपन करेंगे इस तरीके से, सर्च बार पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और वो जो एप्लीकेशन हमने हाइड करे हैं उनको यहाँ पे सर्च करके हम उनको एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे कि देखा हमने हाइड किया था, हमारा सर्च करके यहाँ पे आ जाता है और इसको इस तरीके से हम एक्सेस कर पाते हैं। इसी के साथ साथ आपको फिर से वहीं चलना होगा और यहाँ आने के बाद आपकी जो होम स्क्रीन होती है उसको आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, छोटा बड़ा यहाँ पे कर सकते हैं। तो क्या करना है, होम स्क्रीन गेट पे क्लिक करना है। यहाँ देख सकते हैं आपकी होम स्क्रीन पे इस समय हमने पाँच वाले जो ऑप्शन होते हैं वो सेलेक्ट कर रखे हैं, फाइव फाइव ऐप, और आपको फाइव टू फाइव करना है या फाइव फाइव टू सिक्स करना है। तो इस तरीके से आप इसका सिलेक्शन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा फीचर है, आप ज़रूर से इसका यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपको जो आपकी जो होम स्क्रीन होती है, ऐप्स होती है, उसकी भी आप सेटिंग कर सकते हैं। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से आपके ऐप नज़र आएंगे। अगर ये इस तरीके से लगाते हैं तो यहाँ पे इस तरीके से इसका एप्लीकेशन का भी आप सिलेक्शन बहुत सिंपल तरीके से आप कर पाते हैं। सिंपल से आपको सेव कर देना है। तो देखेंगे हमारे यहाँ पे फाइव एप्लीकेशन एक लाइन में आना स्टार्ट हो चुके हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स आप अगर आपको इस फोन में ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग करना है तो कैसे करेंगे, उसके लिए आपको डायलर पर क्लिक करना है। और डायलर पर क्लिक करने के बाद आपको थ्री डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक करके आपको सेटिंग में आ जाना होगा। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रिकॉर्डिंग कॉल्स, इस पर क्लिक करके आपको ये वाला फीचर ओपन कर देना होगा। तो आपकी यहाँ पे ऑटो कॉल रिकॉर्ड चालू हो जाती है। अगर फ्रेंड्स आपको कॉल रिकॉर्ड सुनना है तो उसके लिए आपको रिकॉर्ड कॉल पर क्लिक करना होगा। जो भी आपकी कॉल रिकॉर्ड्स होंगी वो यहाँ पे सारी शो हो जाएंगी, उनको आप यहाँ से सुन भी सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपको अगर फ़ोन में कुछ अपने डायलर या वॉल्यूम अप डाउन से कुछ सेटिंग करनी है वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको आंसरिंग एंड एंडिंग को कॉल पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको ये वाला फीचर ओपन कर देना होगा। अब आप वॉल्यूम अप बटन से भी अपनी आंसर कॉल कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपके फ़ोन पर कोई भी कॉल्स आता है तो आप वॉल्यूम अप बटन दबा के अपनी कॉल को रिसीव कर पाते हैं। इसी के साथ साथ आपकी जो कॉल स्क्रीन होती है उसको भी आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। तो जैसे कि देखेंगे फुल स्क्रीन करेंगे तो आपको हमेशा इस तरीके से स्क्रीन पर नजर आएगा आपकी कॉल आते हुए। अगर पॉपअप करेंगे तो आप जिस भी कोई एप्लीकेशन यूज़ करें तो आपको इस तरीके से यहाँ पे कॉल शो होगी। अगर आप मिनी कर देंगे तो यहाँ पे आपकी इस तरीके से कॉल ऊपर शो होती रहेगी। तो यहाँ पे आने के बाद कुछ इस तरीके की अपनी कॉल सेंडिंग भी कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको कोई नंबर ब्लैक करना है, इस फोन में ब्लैक लिस्ट में डालना है तो ब्लॉक नंबर पर ऊपर क्लिक करना होगा और यहाँ पे आने के बाद वो कॉन्टैक्ट में जाकर वो नंबर ले लेने होंगे जो कि आपको ब्लॉक करने हैं। तो सिंपल इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे एंड नीचे डन करके आप उन नंबर को सेलेक्ट कर सकते हैं, ब्लॉक लिस्ट में डाल सकते हैं। यहाँ पे नंबर भी आप डायरेक्ट इस तरीके से डाल सकते हैं, जो भी आपको नंबर डालना है ब्लैक लिस्ट में तो इस तरीके से सेलेक्ट करके भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। फ्रेंड इस फोन में आपको बहुत सारी नोटिफिकेशन होती हैं तो आप उन नोटिफिकेशन को अपने हिसाब से मैनेज कर पाएंगे। तो कैसे करेंगे उसके लिए आपको चलना होगा फ़ोन की सेटिंग के अंदर, और सेटिंग में अंदर आने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलता है नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिल जाता है सी ऑल, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा मोस्ट, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे ऑल कर देना होगा। अब जिस एप्लीकेशन से आपको बहुत सारी नोटिफिकेशन आ रही हैं उस एप्लीकेशन के यहाँ पे बहुत सारे फीचर यहाँ पे इनेबल हैं। इस तरीके से आप इनको इस तरीके से बंद कर दीजिए। जैसे कि फेसबुक से आपको बहुत सारी नोटिफिकेशन आती है, आप बंद करना चाहते हैं तो सिंपल इस तरीके से आपको बंद करने कर देनी है। जिस एप्लीकेशन को आपकी फ़ोन में बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आती है सिंपल उसको इस तरीके से यहाँ से डिसेबल कर देना होगा। तो आप देखेंगे आपके फ़ोन में जो नोटिफिकेशन है वो आना बंद हो जाएंगी। और फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी जो बैटरी परसेंटेज है वो हमें शो नहीं होती है, आप इसको भी कैसे लगा पाएंगे, ये वही आप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी बैटरी परसेंटेज हम अपना कंट्रोल बार ओपन करते हैं तो, तो शो होती है, जब हम इसको ओपन कर देते हैं हमें बैटरी परसेंट शो नहीं होती है। तो इसको लगाने के लिए क्या करना है फ्रेंड्स, आपको कंट्रोल बार इस तरीके से ओपन करना है। Then यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको देखने को मिलेगा स्टेटस बार, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आने के बाद आपको देखने को मिल जाता है शो बैटरी परसेंटेज। इस तरीके से आप आप यहाँ पे लगा सकते हैं अपनी बैटरी परसेंटेज को। इसी के साथ साथ आप फ्रेंड्स अपनी जो नोटिफिकेशन है यहाँ से भी आप अपनी नोटिफिकेशन को मैनेज कर पाएंगे। जैसे कि फ्रेंड्स आप चाहते हैं ऑल ऑल जो नोटिफिकेशन आपकी वो शो होती रहे तो यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आपके फ़ोन में जितनी नोटिफिकेशन होंगी वो सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे आपको। अगर फ्रेंड्स चाहते हैं आपके नंबर पे फ़ोन में जो नोटिफिकेशन है वो नंबर के जरिए शो हो तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिए नंबर ऑफ नोटिफिकेशन ओनली। तो आपके फ़ोन में जो भी नोटिफिकेशन होगी आपको केवल ऊपर नंबर यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे कि दो नोटिफिकेशन है तो यहाँ पे दो शो हो रहे हैं, तो जैसे कि हम स्लाइड बार ओपन करेंगे तो सिर्फ दो नोटिफिकेशन है तो हमें दो ही नोटिफिकेशन यहाँ पे शो होंगी। इस तरीके से आप अपने हिसाब से अपनी नोटिफिकेशन को लगा सकते हैं। थोड़ा सा फ्रेंड्स यहाँ से बैक आएंगे और बैक करने के बाद आपको फ्रेंड इस फोन में डार्क मोड लगाना है तो उसके लिए सेटिंग में जाना होगा और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलता है डार्क। तो सिंपल इस तरीके से क्लिक करके आप डार्क मोड यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप इसकी कुछ सेटिंग भी कर पाएंगे। तो जैसे कि आपको देखने को मिल जाता है डार्क मोड सेटिंग, इस पर क्लिक करके आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको देखने को मिलता है टर्न ऑन एज शेड्यूल्ड। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे अपने हिसाब से इसको मैनेज कर पाएंगे। जैसे कि आपको देखने को मिल जाता है सनसेट टू सनराइज, इस पर क्लिक रहने देंगे तो फ्रेंड्स आपके फ़ोन में जैसे कि आप देखेंगे जब भी शाम होता है तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिक जो कि डार्क मोड है उसको ओपन कर देगा और जैसे ही सुबह होगी वैसे ही उसको ऑटोमेटिक डिसेबल भी कर देगा। ये वाला फीचर आप यहाँ से ओपन रखने रहने देते हैं तब। इसी के साथ आपको देखने को मिल जाता है कस्टम शेड्यूल, इस पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से भी सेटिंग कर सकते हैं कि आपको किस टाइम स्टार्ट करना है और किस टाइम अपना डार्क मोड बंद करना है। आपके फ़ोन में जो नीचे बटन शो हो रहे हैं, अगर फ्रेंड इनको हाइड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, उसके लिए आपको फिर से सेटिंग के अंदर जाना होगा। सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर डिस्प्ले पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल करके करने के बाद आपको देखने को मिलता है नेविगेशन बार, इस पर क्लिक करके आप देखेंगे तो यहाँ पर देखने को मिलता है आपको स्वाइप जेस्टर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखेंगे हमारे जो नीचे बटन है वो हाइड हो चुके हैं। यहाँ पर एक लाइन शो होती है, इसको हटाने के लिए ये वाला फीचर यहाँ से डिसेबल कर देंगे तो हमारे नीचे लाइन भी हट जाती है। तो फ्रेंड्स इस समय हमारी जो बोथ साइड से यहाँ बैक होना स्टार्ट हो जाता है। इस तरीके से हम बैक इसको कर पाते हैं। अगर फ्रेंड्स आप चाहते हैं स्वाइप अप करके यहाँ बैक करना है तो कैसे करेंगे, उसके लिए जैसे कि यहाँ पे आप बैक करेंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट क्लोज हो जाता है। कहीं से आप बैक करते हैं तो ये डायरेक्ट क्लोज हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आप चाहते हैं यहाँ से स्वाइप अप करना तो उसको भी सेटिंग यहाँ पे कर सकते हैं। तो सिंपल यहीं पे क्लिक करना है एंड मोर ऑप्शन पर क्लिक करके आपको देखने को मिल जाता है स्वाइप फ्रॉम बटन, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे अपने हिसाब से अपनी स्वाइप अप कर सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ से आप बैक करेंगे तो आपका यहाँ से बैक होना स्टार्ट इस तरीके से हो जाता है। अगर फ्रेंड्स इस फोन में आपकी जो फाउंट होती है, फाउंट जो स्टाइल होती है उसको छोटा बड़ा छोटा बड़ा करना है या फिर फाउंट स्टाइल चेंज करना है तो उसके लिए आपको देखने को मिलता है डिस्प्ले में ये ऑप्शन। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलता है फाउंट साइज एंड स्टाइल, इस पर क्लिक करके आप अपनी फाउंट की जो डार्क बोल्ट है वो यहाँ पर कर सकते हैं। और इसी के साथ आपको फाउंट छोटे बड़े करने हैं तो वो आपको ये भी फीचर इस फोन में देखने को इस तरीके से मिल जाता है। जिस तरीके आपको फाउंट रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आने के बाद इनका सिलेक्शन आप बहुत आसानी से यहाँ पे कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ से थोड़ा सा बैक आने के बाद आपको देखने को मिल जाता है स्क्रीन जूम, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं आपके जो होम स्क्रीन के जो वॉलपेपर मैसेज वगैरह होते हैं उनको भी आप यहाँ पे छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से इसका सिलेक्शन भी आप कर पाएंगे बहुत सिंपल तरीके से। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको फुल स्क्रीन ऐप्स, इस पर क्लिक करके आपके फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन फुल स्क्रीन पर नहीं आ रहा है उस एप्लीकेशन को यहाँ पे आने के बाद इस तरीके से ओपन कर दीजिए। अब आपके फ़ोन में जो जो भी ऐप होगा यहाँ पे फुल ओपन करने के बाद वो फुल स्क्रीन पे चलना स्टार्ट हो जाता है। तो ये फीचर आप यहाँ पे आने के बाद इनका सेटिंग कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम थोड़ा सा यहाँ से बैक आएंगे और बैक आने के बाद हमें चलना होगा वॉलपेपर के अंदर। वॉलपेपर के अंदर भी आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आपके फ़ोन में जो लॉक स्क्रीन वॉलपेपर होते हैं वो आपको चेंज होकर देखने को मिल रहे हैं। तो आप इनको कैसे बंद करेंगे वो भी आप समझ लीजिए। अगर आपको बंद है वो आपको चालू करनी है तो वो कैसे करेंगे, तो सिंपल आपको अनलॉक करना है। यहाँ आपको देखने को मिलता है वॉलपेपर सर्विस, इस पर क्लिक करके देखेंगे इस समय हमारा नन पर क्लिक है तो हमें डायनेमिक लॉक स्क्रीन पर क्लिक कर देना होगा। अप्लाई करते ही आपको यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करने को मिलती है, आपको किस टाइप के वॉलपेपर चाहिए लॉक स्क्रीन पर वो यहाँ पे आने के बाद सिलेक्शन इनका कर सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड हम थोड़ा सा बैक आने के बाद यहाँ पे देखेंगे हमारे जो वॉलपेपर है इनको भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। डाउनलोड यहाँ से करके यहाँ जो आपके फ़ोन में डाउनलोडेड होंगे वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे आने के बाद आप इनका वॉलपेपर भी लगा सकते हैं। अब फ्रेंड्स आपको चलना होगा लॉक स्क्रीन के अंदर। यहाँ आने के बाद आप अपने फ़ोन में जो भी सिक्योरिटी होती है वो यहाँ पे लगा सकते हैं। तो जैसे कि आपको लॉक स्क्रीन में क्या क्या देखने को मिल जाता है, इस फ़ोन में आपको सिर्फ फेस लॉक देखने को मिलता है, पैटर्न लगा सकते हैं, पिन पासवर्ड यहाँ पे आने के बाद आप इनका सिलेक्शन कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम थोड़ा सा बैक आएंगे यहाँ से और बैक आने के बाद देखने को मिलता है आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। इस पर क्लिक करके आप अपने जो होम स्क्रीन होती है उस पर एक कॉन्टैक्ट मैसेज डाल सकते हैं। तो जैसे कि आप कोई भी नंबर यहाँ पर लगा सकते हैं अपने होम स्क्रीन पर, मैं सिंपल इस तरीके से बता रहा हूँ तो वो बहुत अच्छा रहता है। तो जैसे कि इस तरीके से आपने ये नंबर लगाया तो आप देखेंगे जो आपकी लॉक स्क्रीन की आपने, तो यहाँ पे आपको ये ऊपर शो हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने जो नंबर डाला था वो हमें इन्फॉर्मेशन में ऊपर शो होना स्टार्ट हो चुका है। इस तरीके से आप अपने फ़ोन में जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन होती है यहाँ पे आने के बाद लगा सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपकी जो लॉक स्क्रीन होती है उस पर आपको क्लॉक शो शो होती है, आप उसका भी डिज़ाइन यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो सिंपल आपको क्लॉक स्टाइल पर क्लिक करना है और यहाँ आने के बाद देखेंगे आपको बहुत टाइप की यहाँ पे जो क्लॉक स्टाइल है वो देखने को मिल जाती हैं। तो आपको कौन सी यहाँ पे क्लॉक स्टाइल अच्छी लगती है वो आने के बाद इसका सिलेक्शन कर सकते हैं। बहुत सारी आपको क्लॉक यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। इसका आप कलर भी सेट कर सकते हैं। तो सिंपल आपको कलर पर क्लिक करना है और अपने हिसाब से अपना कलर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है अपने वॉच का। तो आप देखेंगे आप यहाँ पे कस्टम करके भी अपना वॉच का कलर लगा सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से आप अपनी होम स्क्रीन की जो लॉक स्क्रीन है उसकी भी यहाँ पे कुछ हद तक यहाँ पे मैनेज कर पाते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ से थोड़ा सा बैक आने के बाद आपको देखने को मिलता है बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी। इस पर क्लिक करके अगर फ्रेंड कोई भी आपने लॉक लगा रखा है तो उसका आप यहाँ पे सिलेक्शन कर पाते हैं। फेस लॉक से अगर फ्रेंड्स आपने कोई भी अनलॉकिंग वगैरह की है, अगर नहीं की है तो वो यहाँ पर आने के बाद उसका सेटिंग कर पाते हैं। इसी के बाद फ्रेंड्स हम थोड़ा सा बैक आने के बाद आप चलते हैं एडवांस फीचर के अंदर, जिसमें जो कि फ़ोन में बहुत ही अच्छे फीचर यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसमें आने के बाद आपको देखने को मिलता है साइड की। इस पर क्लिक करके देखेंगे हमारा जो कि लगा हुआ है इस समय क्विक लॉन्च कैमरा। इस पर क्लिक करेंगे तो जब हमारा स्क्रीन लॉक है और हमको कैमरा ओपन करना है तो दो बार हमें पावर बटन जल्दी जल्दी प्रेस करना होगा तो हमारा कैमरा इस तरीके से ओपन हो जाता है। अगर फ्रेंड्स आपको कैमरा बहुत जल्दी स्टार्ट करना है तो दो बार आपको लॉक स्क्रीन पर क्लिक करना होता है तो आपका कैमरा ओपन हो जाता है। अगर फ्रेंड्स आप कोई और एप्लीकेशन लगाना चाहते हैं इसके जरिए तो आप वो भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो सिंपल आपको ओपन ऐप पर क्लिक करना होगा।
यहाँ पर आने के बाद देख सकते हैं आपको सारे एप्लीकेशन शो हो जाते हैं। किसी भी एप्लीकेशन को आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। अगर आपको कोई भी एप्लीकेशन बहुत जल्दी ओपन करना है डबल बार पावर बटन दबा के, तो आप यहाँ आने के बाद इसका सिलेक्शन कर सकते हैं, वरना आप कैमरा भी यहाँ पर रहने दे सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब यहाँ पर देखने को मिलता है स्क्रीनशॉट, इस पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है स्क्रीनशॉट की। जैसे कि फ्रेंड्स आपके फ़ोन में जो भी स्क्रीनशॉट ले रहे हैं उसमें आपको नीचे बटन हो रहे हैं, आप नहीं चाहते हैं बटन हो तो ये वाला फीचर आप ओपन कर दीजिए, तो आपके फ़ोन में जो भी बटन नीचे आते हैं स्क्रीनशॉट के वो आना बंद हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक और फीचर देखने को मिलता है जो कि है डिलीट शेयर टू स्क्रीनशॉट। अगर वाले फीचर ओपन करते हैं तो आपने कोई भी स्क्रीनशॉट लिया और किसी को शेयर किया तो आपके फ़ोन में से वो वाला स्क्रीनशॉट डिलीट हो जाएगा, केवल शेयर हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं अपनी स्क्रीनशॉट की। तो इस तरीके से आप यहाँ के बाद स्क्रीनशॉट की सेटिंग कर पाएंगे। अब इसके बाद आप देखेंगे नीचे आपको देखने को मिल जाते हैं मोशन एंड जेस्टर, इस पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे देखने को मिलता है आपको डबल टैप टू बैक। अगर आप जैसे कि ये फीचर का काम कैसे करता है, अब जब अपनी स्क्रीन को डबल टैप करेंगे तो आपकी स्क्रीन इस तरीके से ओपन हो जाती है। ये अच्छा फीचर है, इस बार सैमसंग ने इस अपडेट में बहुत अच्छे अच्छे फीचर देने की कोशिश की है। यहाँ से बैक आने के बाद आपको फ्रेंड इस फोन में कोई भी ऐप मैसेंजर डुअल करना है तो उसके लिए आपको देखने को मिल जाता है डुअल मैसेंजर। इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं आपको जितने एप्लीकेशन है यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो इस फोन में सिर्फ दो ही एप्लीकेशन इस समय इंस्टॉल हैं जो कि हम डुअल कर सकते हैं। तो यहाँ आने के बाद आप भी कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे क्लोन कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम बैक आएंगे और बैक आने के बाद हमें देखने को मिलता है एक्सेस सेलिब्रिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिलता है एडवांस सेटिंग, इस पर क्लिक करना है। यहाँ आने के बाद आपको देखने को मिलता है साइड एंड वॉल्यूम अप की, इस पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से वॉल्यूम अप की से कुछ मैनेज कर सकते हैं कुछ ऐप्स को। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ एक्सेस सेलिब्रिटी एक्सेस कर सकते हैं और उसके साथ आपको देखने को मिलता है वॉइस असिस्टेंट, इसको एक्सेस कर सकते हैं। आपको कौन सा एप्लीकेशन यहाँ पे एक्सेस करना है ये आप हिसाब से यहाँ पे मैनेज कर पाते हैं। इसी के साथ आपको देखने को मिलता है वॉल्यूम डाउन बटन की, इससे भी आप अपने हिसाब से एक्सेस कर पाएंगे। जैसे कि आपको वॉल्यूम अप की है और डाउन की है, इनसे भी आप कुछ एप्लीकेशन को एक्सेस कर पाते हैं। ये फीचर बहुत अच्छा लगा सैमसंग का, जो कि बहुत कामयाब भी यहाँ पे है। इसी के बाद हम फ्रेंड्स थोड़ा बैक आएंगे। फ्रेंड यहाँ पे देखने को मिलता है आपको फ्लैश नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक करके आप अपने जो फ्लैश लाइट है उसको नोटिफाई करा सकते हैं। मतलब आपके फ़ोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आती है तो आपकी जो फ्लैश लाइट है बैक वो आपकी यहाँ पे ब्लिंक होना स्टार्ट इस तरीके से होती है। जब भी आपके फ़ोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आता है तो हम जब जैसे कि देखेंगे यहाँ पे देखने की कोशिश करें आपको, तो इस तरीके से आपकी फ्लैश लाइट यहाँ पे काम करना स्टार्ट करेगी। जब भी आपकी कॉल्स वगैरह आती है तो यहाँ पे आप ये वाले फीचर ओपन करके यहाँ इसका यूज़ कर पाते हैं। इसी के साथ आपको देखने को मिलता है नोटिफिकेशन रिमाइंडर, इस पर क्लिक करेंगे। इसको यूज़ करने करने के लिए आपको यहाँ से इसका यूज़ ओपन करना होगा आपको, और यहाँ आपको देखने को मिलता है वाइब्रेट एंड साउंड प्ले, इसको ओपन कर दीजिए तो हर तीन मिनट के बाद आपको ये रिमाइंड करेगा, आपका फ़ोन हल्के से वाइब्रेट होगा और यहाँ पे कुछ नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलती रहेगी बार बार। आप इसकी कुछ मैसेज टून है वो भी बदल सकते हैं, किस एप्लीकेशन की आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो नोटिफिकेशन है वो रहती हैं, आप उसका भी सिलेक्शन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आपको कौन से एप्लीकेशन से ज़्यादा जो कि मैसेज है ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, वो उसका भी सिलेक्शन अपने हिसाब से कर पाते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से यहाँ पे इन फीचरों का यूज करके अपने फ़ोन को बहुत अच्छे से स्मार्ट कर सकते हैं, अपने हिसाब से मैनेज कर पाते हैं। इस वीडियो में मैंने ये कुछ फीचर इस फ़ोन के बताए जिनका यूज़ करके आप अपने फ़ोन को बहुत अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। आई होप दोस्तों आपको इन फीचरों के बारे में जान के बहुत अच्छा लगा होगा। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.